बिग बॉस 16 ki iss haseena ने khatron ke khiladi season 13 के offer को किया confirm. आइए जानते हैं इस बार khatron ke khiladi season 13 में कौन-कौन से कॉन्टेस्टेंट मचाने वाले हैं धमाल। नमस्कार, मैं स्निग्धा स्वागत करती हूं आप सभी का हमारे चैनल पर। तो khatron ke khiladi season 13 को लेकर काफी बज़ क्रिएटेड है। आप सभी सुपर एक्साइटेड है रोहित शेट्टी के इस आने वाले सीजन को लेकर। फिलहाल अगर बात करें तो बिग बॉस 16 के कॉन्टेस्टेंट सबसे ज्यादा सुर्खियां बटोर रहे हैं इस रियलिटी शो को लेकर, जिनमें से बिग बॉस 16 के कई कॉन्टेस्टेंट्स को अप्रोच किया गया है, जिनमें सबसे पहला नाम है शिव ठाकरे का। शिव ठाकरे ने ऑफ कोर्स अपने लाइव सेशन के दौरान लाइव आकर अपने फैंस को शेयर किया कि वो khatron ke khiladi season 13 में आ सकते हैं नजर। इनफैक्ट उन्होंने इनडायरेक्टली ये बात बता दी कि वो डेफिनेटली khatron ke khiladi season 13 का हिस्सा बनने वाले हैं। तो वहीं दूसरा नाम है अर्चना का। अर्चना को भी बिग बॉस के बाद अब khatron ke khiladi season 13 से ऑफर मिला है। तो अब तक आपने अर्चना को बिग बॉस में एंटरटेनिंग अवतार में देखा था, अब यही बवालिया अर्चना और एंटरटेनिंग वाली अर्चना खतरों के खिलाड़ी में आएंगी तो कितना मजा आएगा। लेकिन अब एक ऐसी हसीना है जिन्होंने khatron ke khiladi season 13 के offer को कर लिया है confirm, कर दिया है एक्सेप्ट, और वो है सौंदर्या शर्मा। यानी कि सौंदर्या शर्मा का नाम लगातार, अ, आपने सुना होगा कि वो बॉलीवुड फिल्मों में भी काम कर चुकी हैं, पहले वेब सीरीज में भी काम कर चुकी हैं और फिर बिग बॉस 16 से उन्होंने नेम फेम हासिल करने के बाद अब khatron ke khiladi season 13 में आने वाली है नज़र। तो well guys, back to back देखा जाए तो और भी ऐसे कॉन्टेस्टेंट्स हैं जिनके नाम जुड़ रहे हैं और उनमें से एक है the controversial queen Urfi Javed, जो कि अक्सर अपने कपड़ों को लेकर, अतरंगी कपड़ों को लेकर सुर्खियां बटोरती रहती हैं। अब हमें माइट बी पॉसिबल वो अपने अतरंगी कपड़ों के कंट्रोवर्सीज के साथ साथ khatron ke khiladi season 13 के साथ भी जुड़ रही हैं। यानी कि khatron ke khiladi season 13 में उर्फी का नाम भी सामने आया है। उन, उनके भी नाम को लेकर लोग कयास लगा रहे हैं कि माइट बी पॉसिबल वो भी बहुत जल्द नजर आ सकती हैं khatron ke khiladi season 13 के आने वाले सीजन में, यानी कि इस सीजन में। तो देखा जाए तो वेल कई सारे नाम हैं। उमर रियाज की बात करें तो उमर रियाज भी नाम, उनका भी शा-, नाम शामिल है। मुनव्वर फारूकी, मुनव्वर फारूकी की गर्लफ्रेंड नाजिला, तो इतने सारे कॉन्टेस्टेंट्स हैं जिन्हें फिलहाल अप्रोच भी किया गया और कुछ कॉन्टेस्टेंट्स confirm भी कर चुके हैं। तो आप बताएं क्या है आपके रिएक्शंस khatron ke khiladi season 13 के लिए, कितने ज़्यादा आप एक्साइटेड हैं देखने के लिए, इसे कमेंट करके ज़रूर बताएं। Till then stay tuned to our channel.